का एक बार फिर पीएचडी क्लासेस में गाइस देखिए छह स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है अभी जारी हुआ है और वो दो रीजन से जो है जारी हुए हैं। और आज क्या है आपका पंद्रह तारीख है। पंद्रह तारीख मतलब आज है आपका मंडे। तो आपको पता ही है कि दो सैटरडे और संडे को तो स्क्रूटनी के रिजल्ट जो है जारी नहीं होते हैं, ठीक है। केवल वो एनआर रीजन जारी करता है और वो भी फेस नाइन और फेस टेन के जारी करते हैं, इलेवन के जारी नहीं करता है। तो देखिए आज ही ये अपडेट आई है और आपको पता ही कि ssc selection post की पल पल की अपडेट देने वाला एकमात्र चैनल है, सबसे तेज वो यही चैनल है पीएचडी क्लासेस, जिसे आप इस समय देख रहे हैं। चाहे आप किसी भी रीजन से हो, जैसे भी कोई स्क्रूटनी का रिजल्ट आता है, जैसे भी कोई स्क्रूटनी का रिजल्ट आता है या कोई भी अपडेट आती है फेस इलेवन से सबसे पहले, या डीवी का कोई नोटिस आता है, सबसे पहले अपडेट देने वाला यही चैनल है। बस आप चैनल से जुड़ जाइए, बाकी अपडेट आपको मिलती रहेगी। चलिए हम बात कर लेते हैं आखिर ये कौन कौन से रीजन है जिन्होंने स्क्रूटनी का रिजल्ट जारी करा है और किन किन बच्चों को रिजेक्ट करा है, किन किन बच्चों के को एक्सेप्ट कैंडिडेट्स की लिस्ट में डाला है, बिल्कुल फुल हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। चलिए हम बात कर लेते हैं। देखिए पहली ये जो पोस्ट है वो है आपकी टेक्सटाइल डिजाइनर की पोस्ट है। वेस्टर्न रीजन मुंबई ने अपने स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी करा है। ये पोस्ट कौन सी थी? तो ये थी डब्ल्यू आर ग्यारह तीन सौ तेईस इसका पोस्ट कोड था और ये यू आर में इतनी इतनी ये वैकेंसी थी, आपको पता ही होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो बैचलर डिग्री मांगी होगी भाई टेक्सटाइल डिजाइन में। बाकी टू इयर्स का क्या होना चाहिए आपके पास एक्सपीरियंस होगा। अब एक्सपीरियंस मांग रहे हैं तो अभी काफ़ी बच्चों को रिजेक्ट भी करेंगे। चलिए हम नीचे अब देख लेते हैं। ये है आपकी रिजेक्शन लिस्ट लिखी है, तो भाई इसका स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हो गया है इस पोस्ट का। चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे ये है अबीना, अबीना को क्या करा है इन्होंने, रीजन फॉर रिजेक्शन, क्यों रिजेक्ट करा है? क्योंकि करा rejected education qualification and experience is not in relevant field. जिस फील्ड का इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा था उस तरी उस फील्ड का इन्होंने एक्सपीरियंस दिया नहीं होगा, इन्होंने ऐसी इधर उधर से बनवा के दे दिया होगा। तो अबीना जी आपको क्या कर दिया इन्होंने, रिजेक्ट कर दिया और ये सिलेक्ट भी नहीं करेंगे, ठीक है, चाहे आप कुछ भी कर लें। बाकी क्योंकि भाई ये जिस फील्ड का मांगते हैं उस फील्ड का आपको देना होगा। अगर गवर्नमेंट सेक्टर का मांगेंगे तो गवर्नमेंट सेक्टर का ही देना पड़ेगा, आप इधर उधर से प्राइवेट से नहीं बनवा सकते हैं। ये मैंने इससे पहले कई कई वीडियो में ये सब चीज़ें बता रखी हैं, जो बच्चे रोज़ के बच्चे हैं उन्हें पता भी होगा। जैसे ये है Prem Kumar ji, Prem Kumar ji has not submitted the hard copy, इनकी हार्ड कॉपी नहीं पहुंची, इस चक्कर में क्या कर दिया इनको रिजेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये है, यहाँ देखिए ये क्या है, ये है reason for rejection made earlier, जो सबसे पहले किस चक्कर में इन्हें रिजेक्ट करा है। बाकी इन्होंने दोबारा reason for rejection after considering representation, इन बच्चों ने जो है रिप्रेजेंटेशन डाली थी। तो ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत अच्छी बन जाती है, क्योंकि जो कहते हैं कि क्या हम सर रिप्रेजेंटेशन दोबारा जब हम डाल दें तो क्या हमें ये एक्सेप्ट कर लेंगे। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे दोनों का डाटा दे रखा है कि भाई पहले तो इस चक्कर में रिजेक्ट कर दिया, एक्सपीरियंस नहीं था, आगे भी देखो रिप्रेजेंटेड नॉट रिसीव्ड, क्योंकि इस बच्ची को अबीना को जो है पता है इस मतलब इन्हें अबीना जी को पता है कि ये मेरा एक्सपीरियंस बिल्कुल जो रिलेवेंट फ़ील्ड का नहीं है, अब मैं दोबारा क्यों ही डालूं? इस चक्कर में देखिए उन्होंने दोबारा डाला ही नहीं और यहाँ पे बिल्कुल इन्होंने मेंशन कर रखा है। देखिए जैसे इन्हें यहाँ पे लिखा कि इनकी हार्ड कॉपी नहीं पहुँची है तो यहाँ पे देखिए इन्होंने लिख दिया soft copy not accepted as para मतलब इन्होंने सॉफ्ट कॉपी दोबारा जो इन्होंने कहा था तो भी इन्होंने जो है नहीं भेजी है, इसलिए इनको क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। दोनों रीजन दे रखे हैं, तो भाई आप दोनों रीजन देख सकते हैं इस लिस्ट में। अगर आपने इस पोस्ट से अप्लाई किया था, ये एक बार रिजल्ट आने के बाद दोबारा रिजल्ट आया है। देखिए जैसे ये है पूजा कुमारी जी, इनके डॉक्यूमेंट नहीं पहुंचे और इन्होंने दोबारा भी नहीं डाले अपने डॉक्यूमेंट्स। या तो आपने पूजा जी हमारी वीडियो नहीं देखी, क्योंकि मैं हर वीडियो में बताता हूं कि भाई अगर आपके डॉक्यूमेंट नहीं पहुंचे हैं तो दोबारा वो टाइम दे रहे हैं, उस डेट में दोबारा अपने डॉक्यूमेंट सेंड कर दीजिए, ठीक है। तो रोज़ रोज़ वीडियो देखने का यही फ़ायदा होता है। आपने वीडियो नहीं देखी होगी, आपको पता नहीं लगा होगा और आपने दोबारा भी नहीं भेजे डॉक्यूमेंट्स, इसलिए वीडियो पे रोज़ बने रहे करो, जिससे आपको चीज़ें मिले, पता है हो कि कैसे करना है चीज़ों को। देखिए हैज़ not submitted same को, तो इस पर हम बात नहीं करेंगे क्योंकि सेम ही केस है ये। देखिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, जैसे ये है राहुल, राहुल है sir, clarification required not experience certificate regarding the nature of duties. इन्होंने मतलब इन्होंने मतलब उस तरीके का ही नहीं है यार, घुमा फिरा के चीज़ें बोली गई हैं कि उस तरीके का नहीं है जिस तरीके का इन्होंने मांगा था। यहाँ पे देखिए इन्होंने थोड़ा सा कर रखा है rejected as para user department clarification required and experience certificate regarding nature of duty not submitted. इन्होंने दोबारा भी इसको सबमिट नहीं करा, इस चक्कर में इनको क्या कर रखा, रिजेक्ट अब परमानेंट कर दिया। अब कोई सोल्यूशन है ही नहीं, एक बार ये चांस देते वो भी आपने खो दिया। देखिए यहाँ पे अब देखिए सेम ही केस आ रहे हैं, हार्ड कॉपी नहीं पहुंची, हार्ड कॉपी ये एक्सपीरियंस वाला केस है, तो इस पर हम अब ज़्यादा ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे, बट ये समझ में आ गया कि इन्होंने बिल्कुल अच्छे तरीके से मेंशन कर रखा है। ये देखिए आज देखिए यहाँ पे लिखा है पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस, अब दोबारा देखिए डेट नहीं दे रहे क्योंकि इन्होंने एक बार डेट दे दी, दे चुकी थी, ठीक है। तो इस पर आप अपने जो है अगर आपने इसे फिल करा तो आप देख सकते हैं। हम आगे हम बात कर लेते हैं अगला, अगला किसका रिजल्ट आया है। ये देखिए भाई यहाँ पे इन्होंने बिल्कुल दे रखा है, क्या दे रखा है यहाँ पे, बिल्कुल इन्होंने चीज़ों को दे रखा है कि अब टेक्सटाइल में जिन बच्चों को सेलेक्ट करा है ये केवल उनकी लिस्ट है। देखिए ये प्रोविजनली एक्सेप्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है, यहाँ पे कितने बच्चों को सेलेक्ट किया गया है, केवल दस बच्चों को यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है। चलिए हम आगे बात कर लेते हैं दूसरे स्क्रूटनी के रिजल्ट की। ये देखिए एक रिजल्ट हो रहा है वेस्टर्न रीजन मुंबई से, लेडी मेडिकल अटेंडेंट की ये आपकी पोस्ट थी, तीन पोस्ट थी, इसका पोस्ट कोड था डब्ल्यू आर बारह नौ सौ तेईस था। SSC selection post phase eleven से थी ये, वेस्टर्न रीजन मुंबई ने इसका स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी कर दिया। इन एलिजिबल कैंडिडेट्स की लिस्ट है, तो भाई इसमें हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पे सेम ही केस है, सेम ही केस है, जिनके डॉक्यूमेंट्स नहीं पहुँचे हैं सेम डेट पे, ठीक है। तो ये है देखिए, अब आज भी आप इस बात को सुन लीजिए कि भाई ये 25 बच्चों की लिस्ट जारी हुई है। अगर आपको गलती से अगर इन्होंने रिजेक्ट कराया तो भाई आप 22 जनवरी 2024 तक शाम के पाँच बजे तक दोबारा आप मेल करके अपने डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं। अगर इनसे कोई गलती होगी तो ये आपको दोबारा जो है क्या कर लेंगे, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट में नाम डाल देंगे अगर आपके सभी डॉक्यूमेंट ठीक होते हैं। ठीक है, चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्क्रूटनी किसका रिजल्ट जो है जारी हुआ है। ये देखिए भाई, लेबर ब्यूरो में, लेबर ब्यूरो में ये आपकी जो है वैकेंसी थी जिसका पोस्ट कोड था क्या था, एन डब्ल्यू एन डब्ल्यू दस छः सौ तेईस इसका पोस्ट कोड था। और ये एन डब्ल्यू आर रीजन काफ़ी दिनों से ये भी रीजन जो है सोया हुआ था। अब इन्होंने अपने दो स्क्रूटनी के रिजल्ट जो है जारी करे हैं, उस पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं किन किन बच्चों को इन्होंने जो है रिजेक्टेड करा है या किन किन को इन्होंने एक्सेप्ट करा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई थी, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। ठीक है, एसेंशियल मैट्रिकुलेशन मांगा गया था, खाली आपके पास टेंथ मतलब टेंथ होनी चाहिए आपके पास। और यहाँ पे इन्होंने एक्सेप्ट कैंडिडेट्स की यहाँ पे लिस्ट जो है डाली है, केवल टेंथ मांगी गई है तो काफ़ी बच्चों ने इस पर अप्लाई करा होगा। तो ये देखिए एक्सेप्टेड कैंडिडेट्स में केवल यहाँ पे इन इन बच्चों को जो है सिलेक्ट करा है, जैसे ऋषभ कुमार है, प्रिया कपूर है, इनको क्या करा है सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट में डाला है। पंद्रह बच्चों का जो है स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हुआ है। तो आप इसमें अपना नाम चेक कर सकते हैं अगर आपने इसमें अप्लाई किया होगा। देखिए आज पंद्रह दस पंद्रह तारीख को ही देखिए स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हुआ था। ठीक है, आपको बताइए सबसे पहले देने वाला यही चैनल है एकमात्र। ठीक है, बाकी कोई भी डाउट होता है भाई कमेंट कर देना। बाकी अगला रिजल्ट हम देख लेते हैं और किसका जारी हुआ है। देखिए भाई ये एक और स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है एन डब्ल्यू आर रीजन से जारी हुआ जारी हुआ है, चंडीगढ़ जोन से। एन डब्ल्यू बारह दो सौ तेईस इसका पोस्ट कोड था। यू आर में एक वैकेंसी थी और ये पोस्ट किसकी थी, तो ये थी आपकी सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की थी। ठीक है, तो भाई इसका स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हो गया। इसमें ये ये मांगा गया था, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री मांगी गई थी, मेट्रोलॉजिकल में होनी चाहिए आपके पास। तो देखिए इसमें इन इन बच्चों को क्या कर लिया है, किसकी लिस्ट है ये, तो ये एक्सेप्ट कैंडिडेट्स की लिस्ट है। तो इसमें भाई कॉन्ग्रेचुलेसन इन बच्चों को, इनका जिनका स्क्रूटनी में नाम नाम आया है, तो इन बच्चों का देखिए सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट में नाम हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अपना नाम, अगर आपने इस वैकेंसी से अप्लाई करा हो तो देखिए छब्बीस बच्चों का स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हुआ है पंद्रह एक दो हज़ार तेईस में, आज के दिन ही जारी हुआ है। ठीक है, हम बात कर लेते हैं अब ये एक स्क्रूटनी का रिजल्ट और है तो उसके बारे में भी देख लेते हैं वो किस पोस्ट का जो है स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है जारी हुआ है। देखिए भाई ये है लास्ट स्क्रूटनी का रिजल्ट जो है, ये एन डब्ल्यू आर रीजन ने ही जारी करा था चंडीगढ़ जोन ने। एन डब्ल्यू बारह बारह जीरो तेईस इसका पोस्ट कोड था और यू आर में केवल एक वैकेंसी थी। ये भी टेक्निकल असिस्टेंट की थी, जो जो जियो फिजिक्स में होना चाहिए आपके पास, जियो फिजिक्स में मतलब ये वैकेंसी थी आपकी। ठीक है, पोस्ट कोड ये था। तो किन किन बच्चों को इन्होंने, ये है रिजेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है, तो इसमें आप इसमें नाम कर चेक चेक कर सकते हैं कि आपको रिजेक्ट कर दिया है या नहीं करा है। देखिए जैसे ये बच्चा है, required education qualification is master degree in जो Geo physics में geo physics but degree submitted by the candidate is master degree in geo geo informatics में है ये, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये दोनों अलग अलग चीज़ है, इस चक्कर में इन बच्चों को क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, देखिए ये भी इस बच्चे का भी देखिए सेम ही केस आ रहा है यहाँ पे, जैसे अभिषेक चौहान का है, बाकी ये देख सेम, देखिए ये सेम केस है, इनकी हार्ड कॉपी नहीं पहुंची है। तो कुल मिला के इन बच्चों को इसलिए क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया गया है। अगर आप रिजेक्ट हो गए हैं और आप ग्रीवेंस, आप ग्रीवेंस से कोई शिकायत है कि आप गलती से रिजेक्ट करा है, तो भाई आप भी चौबीस एक दो हज़ार चौबीस तक शाम के पाँच बजे तक आप इन पे दोबारा मेल कर सकते हैं और इन्हें बता सकते हैं कि जी आपने हमें गलती से रिजेक्ट कर दिया है। और वरना अगर सही रिजेक्ट करा है तो चुपचाप घर में बैठिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और कोई डाउट होता है भाई कमेंट कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। बाकी क्योंकि आपको पता है पल पल के अपडेट देने वाला एकमात्र चैनल है, जैसे ही कोई रिजल्ट आएगा या कुछ आएगा तुरंत वीडियो आपको मिलेगी ही। Thank you so much for watching my video, thanks.